Audio Jungle.
नमस्कार, मैं पूर्वी नेमा और आप देख रहे हैं UpToDate न्यूज़, हर खबर आप तक। GDP में ऐतिहासिक गिरावट पर क्या कहा सरकार ने, आइए जानते हैं स्पेशल रिपोर्ट में। देश के मुख्य आर्थिक सलाहकार के वी सुब्रमण्यम ने कहा कि लॉकडाउन के कारण देश की GDP में इतनी बड़ी गिरावट आई है। जून तिमाही में देश की GDP में तेईस दशमलव नौ फीसदी की भारी गिरावट दर्ज की गई है। वित्त वर्ष 2020-21 की पहली तिमाही को लेकर GDP के आंकड़े सामने आ गए हैं। जून तिमाही में देश की GDP में तेईस दशमलव नौ फीसदी की भारी गिरावट दर्ज की गई है। यह किसी तिमाही के 40 वर्षों में सबसे अधिक गिरावट है। देश की आर्थिक हालत को लेकर मुख्य आर्थिक सलाहकार के वी सुब्रमण्यम ने कहा कि दूसरी और तीसरी तिमाही में विकास में तेजी होगी और भारत की इकोनॉमी में वी शेप रिकवरी होगी। वर्तमान गिरावट को लेकर उन्होंने कहा कि देश में दो महीने तक कठोर लॉकडाउन लागू किया गया था, इसके कारण GDP में इतनी भारी गिरावट दर्ज की गई है। अपने दावों को लेकर उन्होंने कहा कि इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन बढ़ा है, इसके अलावा मालगाड़ी ट्रैफिक में तेजी आई है। ये ऐसे संकेत हैं जिससे साफ पता चलता है कि आर्थिक गतिविधियों में सुधार हो रहा है। सुब्रमण्यम ने कहा कि मालगाड़ी ट्रैफिक जुलाई 2019 के पंचानवे फीसदी स्तर तक पहुंच चुका है। अगस्त के शुरुआती 26 दिन में यह पिछले साल के मुकाबले 6 फीसदी ज्यादा है। पावर कंजम्पशन भी 2019 की इस अवधि के मुकाबले केवल एक दशमलव नौ फीसदी कम है। लोकल लॉकडाउन के कारण इंटरस्टेट ट्रांसपोर्टेशन में काफ़ी दिक्कतें आती हैं। हालांकि यह समस्या अब दूर होती दिख रही है। ई वे बिल अगस्त के महीने में निन्यानवे दशमलव आठ फीसदी स्तर तक पहुंच चुका है। इसके अलावा आठ कोर इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर में आउटपुट में लगातार सुधार आ रहा है। अप्रैल में इसमें अड़तीस फीसदी की गिरावट दर्ज की गई थी, जो कि मई में घटकर बाईस फीसदी, जून में तेरह फीसदी और जुलाई में नौ दशमलव छह फीसदी पर पहुंच चुकी है। इससे साफ पता चलता है कि इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर में तेजी से सुधार हो रहा है। UpToDate न्यूज़ में फिलहाल इतना ही। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए देखते रहिए UpToDate न्यूज़। धन्यवाद।